दोस्तों आपका हमारे चैनल में स्वागत है आज हम बात करेंगे घुटनों के दर्द की घुटनों के दर्द की सिकायत आज कल बहुत से लोगों को रहती है और वो दवाईयां भी करते हैं लेकिन उनको कुछ आराम नहीं होता इसके लिए हम आपको एक आयुर्वेदिक दव हो जाता है विशेशकर बुढ़ापे में घुटने नहीं दुखते और एडी का दर्द भी ठीक हो जाता है इसको लगतार एक दो महिने तक लें मेति का परियोग मचली के तेल की जगह पर भी दिया जाता है क्योंकि यह काड़ लिवर की तरह यह भी घुटनों का दर्द सना दूद के रोग के पीछे बचने वाली निर्वलता आदी में बहुत ही लाब दायक्सिद होता है जहां मचली का तेल दिया जाता है वही मैथी के बीज का पाउडर दो चमची मातरा से दूद के साथ लेने से वही लाब होता है इसके अलावा सुबह भूके पेट तीन-चार अख्रोट की गीरिया निकाल कर कुछ दिन तक खाने से भी गुटनों का दर्द खत्म हो जाता है हडियों की चिकनाई बढ़ती है और मस्तिस्क भी पूष्ट होता है नारियल की गीरी अक्सर खाते रहने से भी गुटनों के दर्द होने की संभावना नहीं रहती दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक और सबस्क्राइब चलूर करें